नासा के अनुसार दुनिया का सबसे पहला ब्लैक होल सन 1964 में सिग्नस स्वान के नक्षत्र में आकाशगंगा के भीतर पाया गया था, जिसका नाम सिग्नस एक्स वन था। नासा के कई अध्ययनों से पता चलता है कि हमारी आकाशगंगा में लगभग 10 मिलियन से एक बिलियन ब्लैक होल मौजूद हैं, जिनका निर्माण विशाल तारों की मृत्यु के साथ होता है। माना जाता है कि केवल तीन से अधिक सौर द्रव्यमान वाले तारे अपने जीवन के अंत में ब्लैक होल बन जाते हैं, जो कि अपने पतन के समय तीव्र गुरुत्वाकर्षण बल लगाते हैं और कुछ भी बाहर नहीं निकलने देते हैं। ब्लैक होल क्या है? ब्लैक होल अंतरिक्ष में एक ऐसी जगह है जहां गुरुत्वाकर्षण इतना अधिक होता है कि प्रकाश भी बाहर नहीं निकल पाता है। ब्लैक होल अदृश्य होते हैं, जिन्हें विशेष उपकरणों जैसे कि स्पेस teliscop की मदद से आसपास के दृश्य निकायों के असामान्य व्यवहार को देखकर ही पता लगाया जा सकता है। सन 1916 में अल्बर्ट आइंस्टीन ने सबसे पहले अपने सापेक्षता के सामान्य सिद्धांत के साथ ब्लैक होल के अस्तित्व की भविष्यवाणी की थी, जिसके कई साल बाद सन उन्नीस सौ सड़सठ में ब्लैक होल शब्द अमेरिकी खगोलशास्त्री जॉन व्हीलर द्वारा दिया गया था। पृथ्वी से लगभग छब्बीस हजार प्रकाश वर्ष और आकाशगंगा के केंद्र में स्थित एक supermassive black hole धनु ए एस्ट्रिस्क सेजेस्टार के रूप में उच्चारित की पहली तस्वीर इवेंट होराइजन teliscop एहत के खगोलविदों द्वारा प्रकट की गई थी।